नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे online rti किसी भी विभाग में कैसे करेंगे। सबसे पहले आप लोग क्रोम ब्राउज़र पर rti online बिहार या जिस भी राज्य से संबंधित हो डाल के आप लोग इसे खोल सकते हैं। यह बिहार राज्य से संबंधित है। यहाँ अपना नाम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें जेंडर में जो भी हो मेल कर देंगे, फीमेल हो तो फीमेल करेंगे। यहाँ ईमेल अपना अवश्य लिखेंगे। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ लिखेंगे। आप लोग लगातार बिना स्किप किए हुए इसे अवश्य देखें। इसमें आधार नंबर, आपका जो आधार कार्ड का नंबर हो वो अवश्य लिखेंगे। उसके बाद आप अपना एड्रेस देंगे, जो भी आपका एड्रेस हो एक दो तीन में इस पूरे में आप अपना एड्रेस पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। जैसे आप जिस भी गांव से संबंधित हो, जिस भी शहर से संबंधित हो वह दे देंगे। अपना उसका लोकेशन देंगे। तीसरे में अपना पिन कोड भी दे सकते हैं या जो भी आप लोगों को आपका पूरा पता हो वो पूरा लिख देंगे। उसके बाद यहाँ अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। स्टेट में ऑप्शन आ जाएगा। हम बिहार राज्य से संबंधित हैं तो हम लोग बिहार से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट करेंगे। मैं भागलपुर डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हूँ तो यहाँ आप लोग अपना अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे। जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप इसे हैं आप इसे अवश्य चुन लें। कोई भी डिस्ट्रिक्ट चुन सकते हैं जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हों। मैं भागलपुर से तो भागलपुर चुन लिया। अपना ब्लॉक जो है जिस भी ब्लॉक से हैं तो नाथनगर ब्लॉक से हैं। अपना पंचायत है तो पंचायत भी चुन लेंगे। उसके बाद विलेज जो भी हो अपना, यह विलेज का भी ऑप्शन आता है, यह चुन लेंगे। उसके बाद अपना पिन कोड यहाँ दे देंगे अवश्य। उसके बाद जिस भी डिपार्टमेंट में आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे उस डिपार्टमेंट को यहाँ सेलेक्ट करना है। ध्यान रखेंगे, जैसे यहाँ है agriculture department, animal and fish resources department, जो भी है बहुत तरह के डिपार्टमेंट यहाँ ऑप्शन में आते हैं। यहाँ आप लोग यदि आप पुलिस डिपार्टमेंट से कोई सूचना लेना चाहते हैं तो general director general of police DGP को ऐसे ऑप्शन कर देंगे। उसके बाद जो भी प्रपत्र को आप फाइल करेंगे उसका पीडीएफ आप अधिकतम पाँच एमबी में बना के यहाँ अपलोड करना होगा। आप लोग अपलोड कर देंगे। सब्जेक्ट जो जिस भी सब्जेक्ट से आप सूचना चाहते हैं तो उस सब्जेक्ट को यहाँ भरेंगे, या नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ सब्जेक्ट में आप फॉर rti लिख सकते हैं। प्रपत्र के द्वारा आप जो भी सूचना मांग रहे हैं उसे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य लिख देंगे टाइप करके। उसके बाद इसे सेव करेंगे। सेव करने के बाद जो है आपको इसमें फ़ी के रूप में कुछ डिटेल्स देने होंगे। मैं यहाँ आप लोगों को केवल दिखा रहा था कि किस प्रकार online rti आवेदन भर सकते हैं। तो आप लोग इस प्रकार भर के पूरा जब कंप्लीट हो जाएगा तो आप उसको यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो अगला प्रोसेस पेमेंट का आता है। आप दस रुपये का ऑनलाइन पेमेंट करके आप किसी भी विभाग में online rti कर अपनी जानकारी ले सकते हैं। अवश्य आप लोग rti करें, जिससे हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए तथा आपका काम आसानी से हो सके। जय हिंद।